जीत गए जो भी चुनावों में मंद मंद मुस्काएं, हार गए वो हरिद्वार जाकर झुनझुना बजाएं, बेचें ठेलिया पर तरकारी Holi खेलो रसिया। भाजपा की Holi है और कांग्रेस की जो होना था वो Holi है। यूपी की जनता ने देखो ऐसा कमल खिलाया, धीमी साइकिल टूटा पंजा हाथी काम न आया, योगी बाबा पड़ गए भारी Holi खेलो रसिया। ये क्योंकि कवि का काम हंसाना भी है, जगाना भी है समाज को। कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया, तुम बलदाऊ के भाई या हैं दाऊद के भैया। Holi हमारे देश की पहचान बन जाए, ये आन बान और हमारी शान बन जाए। भरे पिचकारियों में पानी कुछ ऐसे तीन रंगों का, जो कपड़ों पर गिरे तो पूरा हिंदुस्तान बन जाए।
वाह! नमस्कार, Sky news Global देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ शिवांगी परमार और आज मौका है, बहुत ही खास मौका है Holi का, रंग और मस्ती से सराबोर रहने का। और इस मस्ती के मौके में हमारे साथ जुड़े हुए हैं एक ऐसी शख्सियत हमारे साथ है जिनका नाम किसी परिचय का मोहताज नहीं है। DrSunilJogi जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है sky news global पर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी। Sky news के दर्शकों को मैं Holi की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और Holi के मौके पर आप लोग आए हैं तो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कहता हूं।
तो DrSunilJogi जी, आपके, आपके बारे में मैं बस यही कहूँगी कि जो भी आपको सुनता है अनायास ही उसके मुंह से निकल जाता है कि वाह जोगी जी वाह। तो आज एक ऐसी धुन के, आपकी ऐसी ही किसी कविता के साथ हम शुरुआत करना चाहेंगे Holi के मौके पर।
Holi तो रंगों का त्यौहार है, उत्सव है, उमंग, खुशी, पकवान, अबीर, गुलाल। और ये कहते हैं ना बुरा ना मानो Holi है, तो Holi एक ऐसा त्यौहार है सारी दुनिया में जिसमें बुरा नहीं माना जाता। यहाँ तक कि बरसाने में लठ भी बजाए जाते हैं, लोग पिटना तैयार के लिए तैयार हैं, वो भी स्वीकार है, लेकिन बुरा नहीं मानते। तो ये Holi की खूबसूरती है।
तो इसीलिए आप बहुत टांग खिंचाई कर लेते हैं Holi के बहाने से सबकी।
<laughs> नहीं, करना भी चाहिए क्योंकि कवि का काम हाँ, हंसाना भी है, जगाना भी है समाज को, और व्यंग नहीं करेंगे, नेताओं की समाज की कमियां नहीं बताएंगे तो समाज सुंदर कैसे होगा। कभी-कभी होता है कि जैसे हमारे कपड़े पे कुछ लगा है या फेस पे कुछ लगा है तो हम कहते हैं कि भाई साहब ये फेस पे आपको कुछ लग गया है तो साफ़ कर लीजिए, तो वो उसको साफ़ करता है। तो हम लोग समाज का आईना है। हम भ्रष्ट नेताओं से कहते हैं कि भाई आपके ऊपर दाग लग गए हैं, इन्हें साफ कर लीजिए। <laughs> तो इस तरह से ये मिला-जुला मामला है। हम किसी का दिल नहीं दुखाना चाहते, हम किसी को परेशान नहीं करना चाहते।
चलिए, आज तो मौका भी ऐसा है कि कोई बुरा नहीं मानेगा, तो कुछ सुन सकते हैं आपसे।
सबसे पहले तो मैं शुभकामनाएं देता हूँ Holi की और कहता हूँ Holi हमारे देश की पहचान बन जाए, Holi हमारे देश की पहचान बन जाए, ये आन बान और हमारी शान बन जाए। भरें पिचकारियों में पानी कुछ ऐसे तीन रंगों का, जो कपड़ों पर गिरे तो पूरा हिंदुस्तान बन जाए।
वाह, क्या बात है। आज इस, क्योंकि इस बार मौका भी इतना खास है, अभी-अभी के चुनावों के नतीजे निकले हैं और इस बार लग रहा है कि जो Holi है वो भाजपा की Holi है, सच में। <laughs>
<laughs> भाजपा की Holi है और कांग्रेस की जो होना था वो Holi है। <laughs> तो मैं Holi पर एक चटपटा सा गीत सुना देता हूँ। ये बिल्कुल मुझे बिल्कुल ताज़ा लिखा है मैंने, इसलिए मुझे इसको देखना पड़ेगा।
जी। बस हमारे दर्शक इसी का इंतजार कर रहे हैं।
क्षमा चाहूँगा। हाँ, मैं जो ताज़ा लिखा है Holi.
आपकी माँ वाली कविता भी, माँ वाली जो कविता है वो तो वाकई में दिल खुश कर देती है।
हाँ, मैं मुझे लगता है आपने काफ़ी कविताएं सुनी होंगी, बहुत सारी म्यूजिकल कविताएं भी हैं, Holi का भी कुछ म्यूजिकल है।
<laughs> बहुत बहुत। जी। तो अभी हम Holi से शुरू करते हैं, फिर हम आगे आपसे और भी कविताएं सुनेंगे।
कि देखो कुर्सी की बलिहारी Holi खेलो रसिया, देखो कुर्सी की बलिहारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेकर पिचकारी Holi खेलो रसिया। जीत गए जो भी चुनावों में मंद मंद मुस्काएं, हार गए वो हरिद्वार जाकर झुनझुना बजाएं, बेचें ठेलिया पर तरकारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो रसिया। यूपी की जनता ने देखो ऐसा कमल खिलाया, यूपी की जन, आगरा भी जीत गए ना, यूपी की जनता ने देखो ऐसा कमल खिलाया, धीमी साइकिल टूटा पंजा हाथी काम न आया, योगी बाबा पड़ गए भारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो रसिया।
हाँ, बिल्कुल।
वो ऐसी अखिलेश प्रियंका करते रह गए रैली, वो ऐसी अखिलेश प्रियंका करते रह गए रैली, सब पर भारी पड़ गई पाँच किलो राशन की थैली, सबको मुफ्त की है बीमारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो रसिया। पंजाब चलते हैं कि बादल सिद्धू हारे कट गई अमरिंदर की कन्नी।
जी।
आपका चैनल पंजाब में ज़्यादा देखा जाता है तो ये पंजाब के लोगों के लिए है कि बादल सिद्धू हारे कट गई अमरिंदर की कन्नी, रुपया जैसे चन्नी झाड़ू से बन गए चवन्नी, सबकी तबीयत हो गई खारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो। उत्तराखंड चलते हैं कि देवभूमि पर कमल पुजारी को फिर मिली सलामी, देवभूमि पर कमल पुजारी को फिर मिली सलामी, जाने कैसे दौड़ में पीछे रह गए सीएम धामी, खेल में लग गई चोट करारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो रसिया।
जी।
गोवा चलते हैं कि झाड़ू के तिनके बिखरे तो पंगु हो गया पंजा, झाड़ू के तिनके बिखरे तो पंगु हो गया पंजा। गोवा में फिर bjp ने अपना कसा सिकंजा, मानी सबने देखो आरी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो रस। अब रसिया चलते हैं कि रूस और Ukraine से कह दिया एक दूजे को काटो, रूस और Ukraine से कह दिया एक दूजे को काटो, बैठ तमाशा देख रहे हैं अमेरिका और नाटो, बदमाशों की है सरदारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो रसिया। इस दुनिया में पैसे की माया है अलख निरंजन, इस दुनिया में पैसे की माया है अलख निरंजन, साधु संत भी बेच रहे हैं च्यवनप्राश और मंजन, निर्मल बाबा की बलियारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो रसिया। एक नेता ने भंग चढ़ाकर कुर्सी को रंग डाला, भांग भी पीते हैं लोग उसमें, कि एक नेता ने भंग चढ़ाकर कुर्सी को रंग डाला, बोला प्यारी तुझको ही पहनाऊंगा वरमाला, तू ही है बीबी सरकारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो रसी। और सरहद पर खास तौर पे जो लोग खड़े हैं Holi दिवाली के त्योहारों में भी, जिनके कारण हम सब Holi के रंग खेल पाते हैं, दिवाली के दीप जला पाते हैं, उनके लिए कुछ पंक्तियाँ पढ़ता हूँ कि उनके लिए दुआ करिए जो रंगे बसंती टोली, उनके लिए दुआ करिए जो रंगे बसंती टोली, और सरहद पर खेल रहे हैं अपने खून से Holi, उनके लिए बजा दो तारी Holi खेलो रसिया, हाथों में लेके पिचकारी Holi खेलो रसिया।
वाह, तो इसीलिए यही है आपका मशहूर भी है जोगी जी वाह करके <laughs> आपका चैनल भी है। और देखिए ना कि, कि कितनी खूबसूरती से कविता के माध्यम से न केवल भारत के तमाम राज्यों का चुनावी हाल बता दिया, वहाँ हमें घुमा दिया, बल्कि जो सुनील जी हमें Russia भी घुमा लाए, Ukraine भी घुमा लाए, वहाँ का भी सारा हाल बता दिया। यही खूबसूरती है, इसीलिए आप पद्मश्री हैं। <laughs> बिल्कुल, चाय भी हम पियेंगे। तो सुनील जी, आपकी जो एक कविता है, यूँ तो वैसे तो आप व्यंग के लिए खासा मशहूर हैं, लेकिन आपकी कविता माँ वाली जो कविता है वो बड़ा आप दिल छू लेती है सबका।
बहुत सारी कविताएं एक्चुअली लोग जितना सुन चुके हैं, हालांकि मुझे नहीं लगता कि सब कुछ सुना होगा उन्होंने, जो कुछ यूट्यूब पे है, जो बाहर समाज में है, वो भी मेरे क्रिएशन का दस परसेंट ही है।
जी।
क्योंकि सौ तो किताबें हैं मेरी और रोज़ मैं कुछ नया लिखता हूँ। तो इसलिए माँ है, पिता है, बेटियाँ है, दुनिया में सबसे सच्चे सबसे अच्छे हिंदुस्तानी है, यूपी गीत है हमारा ब्रांड गीत बहुत फेमस है, हम यूपी वाले भैया हैं, बिहार ब्रांड गीत है, हिमाचल का राज्य गीत मेरा है, बहुत सारी फिल्मों के गाने मेरे हैं, मुक्काबाज का टाइटल सॉन्ग मेरा है, मुश्किल है अपना मेल प्रिय, ये प्यार नहीं है खेल प्रिय, उसके बहुत सारे वर्जन आते रहते हैं व्हाट्सएप पे। और ठाकरे फिल्म अभी मेरी आई थी नवाजुद्दीन की, ठाकरे का टाइटल सॉन्ग भी मेरा है।
जी, जी, जी। वाह।
जीनियस आई थी, जीनियस में भी मैं हूँ, तो थोड़ी लाइफ थोड़ा मैजिक, बहुत सारी फिल्में। फिर जगजीत सिंह जी का एल्बम है, पंकज उधास जी का एल्बम है, ऐसे काम करते रहते हैं, लगातार करते रहते
तो सुनील जी, आपके स- इतने सारे आपके कहेंगे कि किरदारों के इतने अलग-अलग रंग हैं, उनसे आप रूबरू हुए हैं, लेकिन कवि वाला अ, जो आपका रूप है वो हम सभी ने देखा है और सभी ने बहुत सराहा है, सबको बहुत पसंद है। यहाँ पर अ, एक जा- क्योंकि आपको काफ़ी वक्त हो चुका है और आप दोनों जो पुराने दौर के जो कवि हैं, नए दौर के जो कवि हैं, आप दोनों के बीच में समायोजन करके बैठे हुए हैं, आपको नहीं लगता कि कवि सम्मेलनों का जो मौलिक स्वरूप है वो बदलता जा रहा है?
हैं। हर चीज़ का मौलिक स्वरूप बदला है, समाज परिवर्तन का ही नाम है। हमने बचपन में किसी को जीन्स पहने नहीं देखा था। <laughs> तो अभी भी ये जो हमारे हाथों में आईफोन है, मोबाइल है, ब्लूटूथ है, जो नई नई टेक्नोलॉजी है, ये भी बदली है। लोगों का स्वभाव भी बदला है। अब लोग प्रेम से कम मिलते हैं, स्वार्थ से ज़्यादा मिलते हैं, और सब कुछ बदल रहा है और अभी और बदलेगा।
जी।
बस बदलते हुए समाज में हंसी बनी रहे, संवेदना बनी रहे, हिंदी बनी रहे, कविता बनी रहे, हिंदुस्तान बना रहे और हमारा आपस का प्यार बना रहे, यही काम हम लोग करने की कोशिश करते
अच्छा, यहाँ आपने बात करी आपस का प्यार बना रहे हैं, लेकिन पति-पत्नी आपसे बड़े खासा नाराज़ रहते हैं, खास तौर पे पत्नियाँ कहते हैं <laughs> क्योंकि आपकी कविताओं में बड़ा व्यंग रहता है, उनके पीछे जो आप मस्करी करते हैं।
हैं। देखो, कम से कम मेरी पत्नी मुझसे नाराज़ नहीं रहती है, एक तो चीज़ ये है। दूसरों की पत्नियां अगर नाराज़ रहती हैं तो उन्हें खुश करने की जिम्मेदारी मेरी नहीं है, उनके अपने अपने पतियों की है। <laughs> तो क्योंकि थोड़ा सा समाज से ही तो हास्य निकलेगा।
जी।
अगर हम थोड़ा समाज को जहाँ रहते हैं वहीं से हास्य निकालना है। योगी जी सीएम बने तो उससे हास्य निकाला मैंने, केजरीवाल जी बने उससे निकाला। मेरी किसी से कोई जाति दोस्ती दुश्मनी नहीं है। मेरा काम है कि उनके किरदार से ह्यूमर निकालना, उनके किरदार से न केवल हंसी, Modi जी से हंसी नहीं निकाली तो हमने Modi जी से देशभक्ति निकाली। अलग अलग राहुल जी के से हम हंसी निकालते हैं, तो हर करेक्टर अपने आप में अलग अलग है। तो आप जो बातें राहुल जी को देखकर सोच सकते हैं वो Modi जी को, योगी जी को देखकर सोच भी नहीं सकते।
तो इस तरह से किरदार को देख के मैं तो वो डायरेक्टर हूँ जो अलग-अलग किरदारों को देखता हूँ, वो उसके हिसाब से अपने शब्दों को की रचना करता हूँ।
इसीलिए सब खुश रहते हैं आपसे। <laughs> तो कुछ सुन सकते हैं आपसे?
रहना चाहिए।
कुछ?
हाँ, जो कहें वो सुना।
मैं तो अभी आपने सारे राज्यों में आप घुमा लाए, हम तो चाहेंगे Holi का मौका है तो हम कान्हा की नगरी ही जाना चाहेंगे कि वहाँ से आप हमें कुछ सुनाएं।
कृष्ण पर एक कविता सुना देता। अगर Holi पे कृष्ण और राधा ना हो तो Holi फीकी सी हो जाएगी। और सारी दुनिया में कृष्ण को उत्सव पुरुष के रूप में माना जाता है। हालांकि उन्होंने गीता ज्ञान भी दिया तो आध्यात्मिक व्यक्तित्व भी हैं, उत्सव पुरुष भी हैं और बाल लीलाओं के पुरुष भी हैं और प्रेम के भी महानायक हैं। तो कृष्ण का किरदार बहुत बड़ा है। और बरसाने की Holi दुनिया में सबसे प्रसिद्ध Holi है, लठमार Holi वहीं होती है। तो हमने एक बार सोचा कि मैंने सोचा कि कृष्ण मेरे सपने में आए, बोले भारत में अवतार लेने की सोच रहा हूँ। तो मैंने कहा प्रभु आप ना ही आओ तो अच्छा है, आए तो आपको, आपने कहा ना कि कवि सम्मेलन बदल गए हैं, युग ही बदल गए हैं।
अच्छा। जी।
तो युगों के परिवर्तन का आपको गीत बताता हूँ। एक लाइन में आप द्वापर देखेंगे और एक लाइन में कलयुग देखेंगे। कृष्ण अगर आ गए तो मैं उनसे क्या कह रहा हूँ कि आप आए तो क्या-क्या देखना पड़ेगा, ये मैं आपको बताता हूँ कि कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया, तुम बलदाऊ के भाइया हैं दाऊद के भैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया, दूध दही की जगह पेप्सी लिमका कोका कोला। द्वापर में कोई पेप्सी नहीं थी, लिमका कोका कोला था ही नहीं। कि दूध दही की जगह पेप्सी लिमका कोका कोला, चक्र सुदर्शन छोड़ के हाथों में लेना हथगोला, डॉबरमैन नाथ ना होगा काली नाग नथैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया, गोबर को धन कहने वाले गोवर्धन क्या जाने, रास रचाते पुलिस पकड़ कर ले जाएगी थाने, लेन देन करके फिर छुड़वाएगी यशुमती मैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया। और नंद बाबा के पास गाय की जगह मिलेंगे कुत्ते, अब कदम्ब की डार पे होंगे मधुमक्खी के छत्ते, यमुना तट पर बसी झुग्गियों में करना थैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया। वसुदेव देवकी बंद होंगे तिहाड़ के अंदर, जेड श्रेणी के लिए सुरक्षा होंगे कंस सिकंदर, तुम्हें उग्रवादी कह करके फंसवा देंगे भैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया। सा और कि विश्व सुंदरी बनकर फिल्में करेंगी राधा रानी, और गोपियां हो जाएंगी गोविंदा दीवानी। छोड़ के गोकुल और मथुरा बनना होगा मुंबैया, कलयुग में अब आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया। साड़ी नहीं द्रौपदी की अब जींस बढ़ानी होगी, कि साड़ी नहीं द्रौपदी की अब जींस बढ़ानी होगी। अर्जुन का रथ नहीं आपको कार चलानी होगी। ईलू ईलू गाना होगा गीता गान गवैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया। आना ही है तो आ जाओ बाद में मत पछताना, कंप्यूटर पर गेम खेल कर अपना दिल बहलाना। दुर्योधन से गठबंधन कर बनना माल पचैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया। तुम बल दाऊ के भाई हैं दाऊद के भैया, कलयुग में अब ना आना रे प्यारे कृष्ण कन्हैया। लेकिन मैं तो ये कहूँगा एक भक्त होने के नाते कि कृष्ण ज़रूर आएँ, आज भी उनकी ज़रूरत है, आज भी गीता जैसा बड़ा ज्ञान देश को दुनिया को मिलना चाहिए, आज भी उनके आदर्शों पर चलने की ज़रूरत है। और फिर से जैसा भव्य राम का मंदिर बना है वैसा ही भव्य कृष्ण मंदिर भी बनेगा, जैसा काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर बना है। मैं बहुत बधाई देता हूँ सरकार को इनके लिए। और अब मुझे लगता है कि Holi के बाद भगवान कृष्ण की जन्मभूमि पर भी कृपा होनी चाहिए सरकारों की। तो ये तो एक हास्य व्यंग का गीत था कि मैंने कृष्ण के किरदार से कैसे व्यंग निकाला है।
जी, तो कृष्ण हमारे और आपके ज़रिए ही तो आते हैं, इसीलिए ज्ञान देकर गए हैं। बहुत अच्छा लगा सुनील जी आपसे मिलकर। मन तो नहीं है पर क्योंकि आपकी व्यस्तताएं बहुत ज़्यादा है, मुझे पता है Holi के रंगारंग एक के बाद एक कार्यक्रम में आप वहाँ जाएंगे। आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा, हमारे दर्शकों ने भी बहुत एंजॉय किया होगा। कभी वक्त मिलेगा फिर से आएंगे, फिर से आपसे मिलेंगे।
मैं, मैं चार पंक्तियों में एक संदेश देता हूँ आपके दर्शकों को और अपने चाहने वालों को कि भीड़ में दुनिया के पहचान बनाए रखना, भीड़ में दुनिया के पहचान बनाए रखना, घर में खुशियों की एक दालान बनाए रखना, अपने होठों पे ये मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदुस्तान बनाए रखना। आपके होठों पर हमेशा मुस्कान रहे और दिलों में सबके हिंदुस्तान रहे, यही शुभकामनाएं, यही कामना मेरी। नमस्कार, जय हिंद, पुनः Holi की शुभकामनाएं।
तो सुनील जी की कविताओं से और ज़्यादा आनंद विभोर होने के लिए आप उनके यूट्यूब चैनल जोगी जी वाह पर जा सकते हैं और हमारे चैनल के ज़रिए देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से आप जुड़े रहिए। और एक बार फिर से आप सभी को Holi की ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्कार।